अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel Tarab Khan vlogs. कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे, सबका रमज़ान भी बहुत अच्छे से गुज़र रहा होगा। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तीन दिन का गैप फिर से मैंने ले लिया और वजह ये थी वही कि रमज़ानुल मुबारक की वजह से थोड़ी सी रूटीन ऊपर नीचे हुई हुई है और काम का प्रेशर बहुत ज़्यादा है इस वक्त मेरे ऊपर ना। दूसरा, तरब के एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाले हैं। फ़ाइनल तो नहीं, फ़ाइनल एग्ज़ाम्स तरब के मई में होते हैं, अभी स्कूल एग्ज़ाम्स ही हैं, लेकिन एग्ज़ाम्स कोई भी हों प्रेपरेशन तो बहरहाल करानी पड़ती है। मेरे बेडरूम का जो मैट्रेस है वो मैंने हटवा दिया है। मुकद्दस के हस्बैंड को मैंने बुलाया था, सर्वेंट क्वार्टर से वो आया और उसने आकर मैट्रेस हटा दिया था। यहाँ पर मैंने उसको कहा कि अब मैट्रेस हट तो गया है तो तुम इस बेड के ना ज़रा नट वगैरह कस दो, क्योंकि बेड उठते बैठते ना आवाज़ें सी निकालता है, चर्र पर्र की आवाज़ें इस तरह से निकालता है। तो मैंने कहा कि पहले तुम ना नट कस दो। अच्छा, ये मैट्रेस मैंने क्यों हटाया है, इसके हटाने की वजह ये है कि जनाब ये मैट्रेस चेंज करवाना है। Molty foam पर लग चुका है रमज़ान ऑफ़र, और रमज़ान ऑफ़र में ये होता है कि आपके घर में जो भी मोल्टी का पुराना मैट्रेस है, चाहे जितना भी ख़राब है, आप उसको मोल्टी के किसी भी डिस्प्ले सेंटर पर ले जाएं और अपने पुराने मैट्रेस के बदले में आप नया मैट्रेस बाई कर लें। उसमें ये होता है कि जब आप नया मैट्रेस बाई करते हैं ना तो फिर आपको उसमें डिस्काउंट बहुत अच्छा मिल जाता है। बट it all depends कि आपके पुराने मैट्रेस की कंडीशन कैसे है, क्योंकि बाज़ लोगों के तो बिल्कुल ही ख़त्म हो चुके होते हैं ना, तो उन्हें फिर थोड़ा कम डिस्काउंट मिलेगा। मेरा मैट्रेस बिल्कुल अच्छी कंडीशन में है, सिर्फ तीस तीन साल हुए हैं इसको यूज़ करते हुए, तो ये बिल्कुल सुपर फाइन कंडीशन में है इस वक्त। आ, साथ के साथ अच्छा चलें उस बात को यहीं पर स्टॉप करती हूँ मैं। और यहाँ पर ये जो मैं आपको सारे स्पॉट्स दिखा रही हूँ ना, ये जो मेरी न्यू हेल्पर आई है जो सफाई करती है, जब मैंने यहाँ से मैट्रेस हटवाया तो मुझे पता चला कि मॉप का जितना भी रुआं होता है, देखिए मॉपिंग करते हैं, तपड़ी टाकी जो भी लगाते हैं तो उसमें से रुआं निकलता है ना, तो वो क्या करती है जब भी इस बेडरूम में लगाती है तो सारा रुआं जो है ना वो बेड के नीचे करती जाती है, करती जाती है। तो ये सारा गंद उसने बेड के नीचे इकट्ठा किया हुआ था। अब मैंने मुकद्दस को कहा कि सबसे पहले जाओ कोई साफ़ सी टाकी शाकी लेकर आओ, पहले बेड के नीचे इसको अच्छी तरह से साफ़ करो तो ही मैं आगे कुछ करूँगी। अच्छा, ये जो मेरा मैट्रेस है, अव्वल तो मैं आपको ये बता दूं कि मेरे घर पूरे घर में जितने भी बेड्स हैं ना सब पर Molty foam ही है। बट ये है कि किसी पर Molty foam प्लस है तो किसी पर मोल्टी फ्लेक्स है। तीन बेड्स पर तो स्पाइन सपोर्ट मैट्रेस है हमारा, बाकी पर मोल्टी फ्लेक्स है। अच्छा, ये जो मेरा मैट्रेस है ना, ये मैं आपको यहाँ पर निशान दिखा रही थी, ये मेरा मैट्रेस बिल्कुल न्यू के का न्यू है। बस हुआ ये था कि मेरे नेबर्स आए थे पाँच से छः महीने पहले की बात है, तो वो छोटी बच्ची थी उनके साथ ना, तो वो कोक का ग्लास लेकर ना बेडरूम में चली गई थी और उसके हाथ से कोक गिर गई थी। हालांकि जब गिरी ना तो उसी वक्त मैंने इसको सर्फ से और कपड़े से मैंने इसको अच्छी तरह से साफ़ कर दिया था, लेकिन इसके बावजूद यहाँ पर निशान जो था ना वो रह गया। चलें अच्छा, अब चलते हैं किचन की तरफ। खैर मैं जाऊंगी Molty के डिस्प्ले सेंटर पर मैं जाऊंगी और कितना डिस्काउंट मुझे मिला इस मैट्रेस पर वो मैं फिर आपके साथ शेयर करूंगी। ये मैं आपको बता दूं कि Molty के जो डिस्प्ले सेंटर्स हैं, मैं लाहौर की बात कर रही हूँ, उनका टाइम शाम के छः बजे तक है। तो अब आप देख लें कि आप लोगों ने किस वक्त जाना है और किस वक्त इस ऑफ़र को अवेल करना है। अच्छा, तो यहाँ पर मैंने अफ्तारी की तैयारी शुरू कर दी। आज मैं बना रही हूँ चिकन बोनलेस और यार क्या मज़े का बोनलेस बना था, आपको अभी शक्ल से भी अंदाज़ा हो रहा होगा, बहुत ही टेस्टी बोनलेस बना था। और इसके साथ बस मैंने मैक्रोनी सैलड बनाया था। सॉरी मैं उसकी यहाँ पर मैं आपको दिखा नहीं सकी क्योंकि इतना काम होता है, कुछ चीज़ें मैं दिखा पाती हूँ और कुछ की नहीं मैं शूटिंग कर पाती क्योंकि अफ्तारी के बाद मैं मुकद्दस को, अफ्तारी के वक्त मैं मुकद्दस को नहीं बुलाती, सारा कुछ मैं खुद ही मैनेज करती हूँ उस वक्त ना। तो दही बल्ले भी मैंने बनाए थे। बस यहाँ पर मैं जल्दी जल्दी पकौड़े फ्राई कर रही हूँ। और आज पकौड़े तो नहीं है, आप ये कह लें कि जैसे आलू होते हैं ना, तो मैंने उनको ना फ्राइज़ की शेप में काट लिया था। साथ में मैंने लिया बेसन और कुटा हुआ धनिया, नमक मिर्च डाला और मिक्स करके फ़ौरन फ़ौरन फ्राई कर लिया। इतना मज़े का बनता है ना ये, इतने क्रिस्पी बनते हैं, बहुत ही मज़े के लगते हैं इस तरह से अगर बनाएं। बेसन वाले फ्राइज़ कह लें या पकौड़े कह लें, जो भी आपका दिल करे हैं तो बेसन के। तो यहाँ पर बस मैंने वो फ्राई कर लिए। उसके बाद मैंने कुछ रोल्स वगैरह फ्राई कर लिए थे। यहाँ पर मैंने सारी चीज़ें सेट कर दी हैं और दही बल्ले भी रखती हैं, मैक्रोनी सैलेड भी रखती है, रोल्स और पकौड़े भी रखती हैं। अफ्तारी करेंगे और अब अफ्तारी के बाद फिर मैं आपसे मिलूँगी।
वो दो स्पून।
आठ बज चुके हैं, मुकद्दस आ गई थी और उसको मैंने कहा चाय बनाओ क्योंकि मेरे सर में बहुत दर्द हो रहा था। साथ ही मैं तरब के लिए थोड़े से राइस बना रही हूँ। तरब को ना मैं आजकल अफ्तारी में कुछ भी खाने नहीं दे रही, तीन चार दिन से ना ही मैं उसको रोज़े रखवा रही हूँ क्योंकि तरब का स्टमक काफ़ी डिस्टर्ब्ड है और ये तली हुई चीज़ें जो होती हैं ना, ये फिर और ज़्यादा पेट को के लिए नुकसानदेह होती हैं। जैसे मैंने आपको कई बार बताया कि एसिडिटी का इश्यूज़ भी हो जाते हैं, तो मैंने उसके ऊपर ठीक ठाक पाबंदी <laughs> लगाई हुई है, इसीलिए उसके लिए बस मैं यहाँ पर हल्के फुल्के से ना बग़ैर मिर्च मसाले के मैं यहाँ पर राइस उसके लिए बना रही थी। अफ्तारी के बाद चाय पीने का कितना ज़्यादा दिल करता है ना, मतलब समटाइम्स मेरा तो ऐसे होता है कि दिल करता है कि फ़ौरन फ़ौरन बस चाय मुझे मिल जाए, लेकिन फिर यह है कि मैं एक घंटे का गैप लाजमी देती हूँ और एक घंटे के बाद फिर मैं चाय देखती हूँ।
मुकद्दस यहाँ टेबल पर रख।
और मुझे पता है आजकल हर किसी के घर में जीतो पाकिस्तान देखा जा रहा होगा, आगे पीछे कभी नहीं देखते हम लोग, कभी भी नहीं देखते, लेकिन रमज़ान में ज़रूर देखते हैं। और पता नहीं क्या इस इस प्रोग्राम की ऐसी कोई अट्रैक्शन है ना रमज़ान के अंदर। तो बहरहाल अब आते हैं जी कपड़ों की तरफ। आ, मैं गई थी Nishat linen और Nishat linen से मैंने एक तो ये सूट बाय किया है।
जहाँ पर मैं बैठकर ये वीडियो शूट कर रही हूँ ना, उस रूम में वार्म लाइट है, तो वार्म लाइट की वजह से ना इसके कलर्स थोड़े से आपको कभी डार्क लग रहे होंगे, कभी लाइट लग रहे होंगे, लेकिन एक्चुअली ये ब्लू कलर ही है, तो आप लोग ख़ुद जज कर लीजिएगा। अच्छा, ये जो सूट है इस तरह से मतलब प्रिंट मैंने आपको दिखा दिया है, साइड में एक बॉर्डर दिया हुआ है, ट्राउज़र इसका प्लेन है और ये इसका दुपट्टा है, क्रिंकल शिफॉन दुपट्टा, माय फेवरेट। बहुत अच्छे दुपट्टे होते हैं Nishat linen के, बिल्कुल स्लिप नहीं होते, मतलब जहां आपने डाले वहीं के वहीं टिके रहते हैं क्रिंकल शिफॉन के जो दुपट्टे हैं Nishat linen के। अच्छा, एक चीज़ मैं आपको बताऊं कि जब भी आप दुपट्टा पीको करवाते हैं ना, तो पीको वाले को कहा करें कि ये जो सफ़ेद पट्टी होती है ना दुपट्टे में, ये काट दिया करें, क्योंकि ये बड़ी बुरी लगती है। मैं तो जब भी अपने दुपट्टे पीको करवाती हूँ ना, तो पीको वाले को कह देती हूँ कि पहले ये सफ़ेद पट्टी काट देना और उसके बाद पीको करना। अच्छा, इस सूट में इन्होंने ये जो दुपट्टे में पिंक कलर डाला है ना, और शर्ट में भी हल्का हल्का सा पिंक का टच दिया है, तो ये मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा था। तो अब मैंने लेनी है जी इसके साथ लेसेस, जो सबसे मुश्किल एक मरहला होता है कि बनवाना कैसे है। वैसे गर्मियों के सूट्स मैंने आपको कहा कि मैं बिल्कुल सिंपल ही बनवाती हूँ, सिर्फ एक कोई अच्छी सी लेस ले लेती हूँ और वही लगवा लेती हूँ। इस सूट की प्राइस थी जी पाँच हज़ार। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट सूट की तरफ, जो मेरा ईद का मेन सूट है, जो मैं अपने ईद के पहले दिन पहनूंगी। और यहीं पर मैं आपको बता दूं कि बस मैं अपने सूट्स की शॉपिंग करने लगी हूं एंड अब इंशाअल्लाह फिर ईद के बाद देखेंगे, वक्तन फ़वक्तन जैसे जैसे ज़रूरत पड़ती रहेगी तो मैं गर्मी के कपड़े बनवाती रहूँगी। लेकिन अब बस ईद की मेरी कोई शॉपिंग नहीं है, बहुत मैंने कपड़े बनवा लिए हैं माशाअल्लाह। फ़र्स्ट डे मैं ये पहनूंगी और बाकी डेज़ पर और बहुत सारे सिलवा लिए हैं, सब आपको दिखा भी दिए हैं, उन्हीं में से कोई ना कोई पहन लूँगी। तो ये मेरा फ़र्स्ट डे का सूट है, लेट्स ओपन इट. मुझे तो भाई बहुत अच्छा लगा, आप लोगों ने बताना है आपको कैसा लगा। मैं वैसे बहुत ही एक्स्ट्रा किस्म के भारी भारी जो कपड़े हैं, भरे हुए लेसेस से, भरे हुए एम्ब्रॉयडरी से, मैं नहीं पहन सकती वो। हर किसी का अपना टेस्ट होता है और फिर ये भी होता है कि आपके बॉडी स्ट्रक्चर पर आपको किस तरह की चीज़ें सूट करती हैं। तो जिस तरह की चीज़ें मुझे अपनी बॉडी पर सूट करती हैं ना, मैं उसी तरह के फिर कपड़े पहनती हूँ। बाज़ लोगों को बहुत अच्छे लगते हैं एक्स्ट्रा भरे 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 कपड़े, लेकिन देखें जैसे ही ज़्यादा गर्मी आएगी ना, जैसे ही जुलाई अगस्त का मौसम आएगा, जून जुलाई अगस्त का, तो फिर ये इतने भारी कपड़े पहने नहीं जाते। बेशक लॉन होती है लेकिन उस वो इतना भारी हो जाता है ना, वो पहना ही नहीं जाता, आप कैरी ही नहीं कर सकते उसको। इस तरह की जो हल्की हल्की एम्ब्रॉयडरी होती है लॉन के ऊपर, इसको आप आराम से शदीद गर्मी में भी कैरी कर लेते हो। तो सूट ऐसा लेना चाहिए जो बाद में आपके काम आता रहे। सूट ऐसा कभी भी नहीं लेना चाहिए जो एक बार आप ले लें और उसके बाद आपकी अलमारी की जीनत बन जाए। इसकी शर्ट में देखें ये तीन चार तरह के कलर्स, डिफरेंट डिफरेंट पिंक के शेड्स और दरमियान में आ, हल्का सा आप कह सकते हैं बिस्किटी या आ, कमीज़ में तो आ, रस्ट का टच दिया हुआ है, लेकिन दुपट्टे में रस्ट के साथ बिस्किटी कलर का भी एक टच दिया हुआ है। अच्छा, तो साथ में आ, इसका जो फ्रंट है, जो गला बना हुआ है, वहाँ पे बहुत ही खूबसूरत सा डल गोल्ड से ये सारा काम हुआ हुआ है। और उसके बाद ये इसके पैचेस हैं, पैचेस भी डल गोल्ड और पिंक, पर्पलिश पिंक से सारी एम्ब्रॉयडरी हुई हुई है। और यहाँ पर क्योंकि मेरे रूम में वार्म लाइट थी, पता नहीं आप लोगों को क्लियर नज़र आ रहा है या नहीं, क्योंकि कलर्स जो हैं वो रिफ्लेक्ट हो रहे हैं।
बहरहाल बहुत ही खूबसूरत पैचेज़ हैं ये, और ये सिर्फ बाजू के पैचेज़ हैं। सिंपल सा सूट है और इसके साथ क्रिंकल शिफॉन का दुपट्टा है। मैं अभी आपको दिखाती हूँ। सबसे पहले मैं आपको इस सूट की ओवरऑल लुक दिखा दूँ। ये देखें जी, ये इस तरह से पैचेस लगेंगे, इधर फ्रंट पर इस तरह से एम्ब्रॉयडरी है, तो ये इसकी ओवरऑल लुक है। अच्छा, इसकी जो बहुत अच्छी बात है ना, वो ट्राउज़र जो है वो थोड़ा सा डिफरेंट दिया है। देखिए प्रिंटेड ट्राउज़र है, मुझे बड़ा अच्छा लगा इस तरह से ना। तो ये इसका ट्राउज़र है। ट्राउज़र बनवा लें, कपड़ी बनवा लें, मैं तो ट्राउज़र ही बनवाऊँगी क्योंकि लॉन के स्टफ़ की जब भी कपड़ी बनवाती हूँ ना वो बहुत जल्दी फट जाती है, तो इसलिए मैं ट्राउज़र ही बनवाऊँगी। साथ में ये देखें जी, ये दुपट्टा है, इसमें अब देखें कितने सारे शेड्स इन्होंने डाले हैं ना, बड़ा अच्छा लग रहा है दुपट्टा। तो मैं ये सोच रही थी कि या तो मैं बहुत ही खूबसूरत सी कोई लेस लेकर ना इस दुपट्टे पर लगवाऊँगी, तो ताकि दुपट्टे के जो शेड्स हैं ना और ख़ूबसूरती दुपट्टे की ज़रा खिल के बाहर आए। तो बताइएगा आप लोग कि आपको मेरा ये सूट कैसा लगा। इसकी प्राइस मैं आपको बता देती हूँ, प्राइस इसकी है जी आठ हज़ार। और मैं जब ये बाय करी थी ना तो मेरे पीछे चार से पांच लड़कियां और थीं जिन्होंने हाथ के हाथ ये सूट बाय किया था। तो बस आप लोग भी बताइएगा कैसा लगा आप लोगों को। ये था मेरा आज का व्लॉग। अगर आप लोगों को अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। मेरे अगर चैनल पर आप नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। और इंस्टाग्राम पर मैं होती हूँ आई तरब ख़ान के नाम से, वहाँ पर मुझे फ़ॉलो कर लीजिएगा क्योंकि वहाँ पर भी मैं रील्स और डेली लाइफ शेयर करती रहती हूँ। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।